एक्सराइज 1.3, Q7, X over X minus 3 plus 4 into X minus 3 over X that is equal to 4 तो यह हमारे पास टाइप 2 है, equation reducible to quadratic form उसका link आई बटन में लगा दिया है, आप लोग वो वीडियो भी वहाँ से जाकर देख सकते हैं आप में जो है अब हमने क्या करना है, substitution करनी है तो X over X minus 3 को अब हमने क्या करना है, Y put कर देने हैं, ठीक है, तो अब अगर हम next value में देखें तो हमारे पास यह given है, X minus 3 over X given है, यह जो Y अब हमने put किया है, इसी को अब हम अगर उल्ट कर दें तो यह हमारे पास क्या बन जाएगा 1 over y बन जाएगा और यही value जो है हमारे पास x over x minus 3 जो है x minus 3 over x बन जाएगी तो just आपने क्या करना है यह वाली value जो है इस equation में put कर देनी है तो आ जाएगा y plus 4 into 1 over y that is equal to 4 वीडियो को end तक लाजमी देखें और मेरे चैनल को subscribe कर लें ठीक है y square plus 4 that is equal to 4y हमने क्या किया इस equation को 4 को हमने y से multiply करवा दिया तो जैसे y से multiply करवाएगे तो y square plus 4 that is equal to 4y इसको rearrange कर लेते हैं तो जैसे rearrange करेंगे तो यह हमारे पास बन जाएगा y square minus 4y plus 4 that is equal to 0 अब आप लोगों ने factorization method भी पढ़ लिया completing scale भी पढ़ लिया है और quadratic formula भी जूज किया है तो कोई भी आप लोगों ने method वो apply कर देना है तो मैं जो है के सामने यहाँ पर factorization method apply कर देता हूँ यह आजाएगा हमारे पास 4 1 times 4 यह हो जाएगा 2 2 times डोनो माइनस में ले लेने हैं तो यह आजाएगा y square minus 2y minus 2y plus 4 that is equal to 0 इदर से y common ले लेने है y minus 2 इदर से minus 2 common y minus 2 that is equal to 0 अब इसमें अगर हम देखें तो हमारे पास again जो common आ रही है वो यह दो terms आ रही हैं तो इनको आजाएगा y minus 2 common आ जाएगा remaining y minus 2 that is equal to 0 अब यह देखें हमारे पाब बेसी सेम है तो हमेशा powers इनकी बान है तो वो add हो जाएगी तो यह आ जाएगा y minus 2 whole square that is equal to 0 taking square root on both side to y minus 2 that is equal to 0 square root लेंगे यह cancer out हो जाएगा y की जो यहां से value आ जाएगी वो क्या जाएगी हमारे पास 2 आ जाएगी अब हमने क्या करना है तो substitution ली थी उसमें यह वाली y की value put कर देना है substitution क्या थी x over x minus 3 that is equal to that is equal to y तो यह आ जाएगा x over x minus 3 that is equal to 4 यह वाली term divide हो यह है right side पर shift करेंगे तो multiply हो जाएगी तो हो जाएगा x that is equal to 2 into x minus 3 x is equal to 2 x minus 6 तो यह left side पर x given है right side पर shift करेंगे तो 2 x minus x minus 6 that is equal to 0 x minus 6 that is equal to 0 then x is equal to 6 तो यह हमारे पास जो है x की यहां से value आ जाएगी तो जो हमारे पास solution set बनेगा वो क्या होगा अगर किसी चीज की शंबर नहीं है तो आप लोग वीडियो को repeat कर लें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें अपना ख्यार रिश किएगा टेक कियर अपना